एक question solve करते हैं, question में statement दीगेए, if z equal to 2 plus 3 iota, then z power 5 plus z bar power 5 is equal to, तो एक कामे कर लेते हैं, कि z तो अपने पास given है, 2 plus 3 iota, and यहां से z bar की value दीगेए, 2 minus 3 iota, अब फर्दर यहां से में, z power 5 plus z bar power 5 की value चाहिए, इसका मतलब value हमें चाहिए, 2 plus 3 iota, to the power 5, plus 2 minus 3 iota, to the power 5, तो अभी कामे कर लेते हैं, E, इस expression की value, evaluate करने के लिए, इस binomial expansion के इस्तेमाल कर लेते हैं, that is, a plus b power 5, तो अगर इसका expansion किया जाए, तो यहां से लिख सकते हैं, 5c0, then a to the power 5, b to the power 0, फिर 5c1, a to the power 4, b to the power 1, plus up to, final term मिलेगा, 5c5, a to the power 0, b to the power 5, सिमिलरली अगर यहां से, a minus b power 5, इस expression को लिखा जाए, तो इसकी value हो जाएगी, 5c0, a power 5, and minus b power 0, तो in fact, b power 0 लिख रहते हैं से, फिर फर्दर यह मिल जाएगा, minus 5c1, a to the power 4, b, फिर plus up to and zone, इसे फर्दर देखें, तो यहां से 5c5, a to the power 0, and minus b to the power 5, तो ultimately यह माइनस का, b to the power 5 लेगा, फिर फर्दर जब हम इन दोन एक्सपेंशन का एडिशन करेंगे, तो यहां से होगा यह कि 5c1, यह जो और सब्सक्रिप्ट वाले जितने भी टम्स होंगे, वो सारे के सारे के सारे कैंसल आउट हो जाएगे, और इवेन सब्सक्रिप्ट वाले जितने भी टम्स होंगे, वो हमें दो दो बार देखने को मिलेंगे, तो अगर इन एक्सपेंशन का इस्तिमाल, इस गिवन क्रिशन में कर लिया जाए, तो इसे फर्दर लिखा जा सकता है, सबसे पहले टू बाहर आ जाएगा, यहां पर य एक के प्लेस पे अगर हम देखें, तो 2 गिवन है, और अगर बी के प्लेस पे देखा जाए, तो 3 आयोटा गिवन है, तो यहां से रिजल्ट मिल गए, 5C0, 2 पावर 5, और फिर 3 आयोटा पावर 0, फिर नेक्स नम देखने को मिलेगा, प्लस का 5C2, और 2 पावर 3, 3 आयोटा पावर 2, फिर नेक्स नम मिल दा, प्लस का 5C4, 2 पावर 1, और 3 आयोटा पावर 4, तो फर्दर इसे सिंप्लिफाई किया जाए, तो यहां से रिजल्ट मिल दा, ट्वाइस और 5C0 को देखा जाए, तो 5C0 तो 1 होगा, 2 पावर 5 यह आपने पावर 32, फिर 5C2 को सिंप्लिफाई को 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 सिंप्लिफा यहां से तो रिजल्ट आगया आपने पास 32 देन माइनस फिर अगर देखा जाए यहां से तर्म जो देखने को मिलेगा आपने पास हो जाएगा फाइफ फॉर्जा 20 और नाइन फॉर्जा 36 तो 36 इंटू 20 तो यह अपने पास हो गया 7 20 फिर प्लस फर्दर यहां से देखा जाए तो फाइफ टू जा तो टैन हो गया और तो यहां से रिजल्ट मिला एफ वन जीरो तो इसको फॉर्दर सिंटिफाई के जाए तो यहां से रिजल्ट अपने पास हो जाएगा एफ टैन में से अगर 720 को सब्सक्राइक करतें तो अपन को देखा जाए तो इससे सबसेटर देखा जाए तो इस question में option A will be a correct choice